A is twice fast as B and B is thrice fast as C. इसका सिंपल सा मतलब है कि जब C की अगर हम स्पीड की बात कर रहे हैं ना, तो C की अगर स्पीड x है तो B की स्पीड क्या है, इससे thrice फास्ट है, और वही जो A की स्पीड है वो B की स्पीड की ट्वाइस है, यानी कि सिक्स एक्स है। ठीक है, आपको इन्होंने क्या कह दिया है कि जो जर्नी है ना उसे कवर करने में अगर C को 42 मिनट्स लगते हैं, C को कितने टू मिनट्स लग रहे हैं, 42 मिनट्स, तो आपसे पूछा है A को कवर करने में यही डिस्टेंस कितना टाइम लगेगा। सिंपल सी बात है, C की स्पीड जब x है तो A की क्या है, सिक्स एक्स, यानी कि इससे 6 गुना फास्ट है, C से 6 गुना 6 टाइम्स फास्ट है आपका A। तो इसका मतलब क्या है कि जब किसी की स्पीड 6 टाइम्स फास्ट है तो उसको 6 टाइम्स कम टाइम लगेगा ना उस जर्नी को कवर करने में। तो इसका मतलब क्या है कि ए को जो सी आपका 42 मिनट्स में जर्नी कवर कर रहा है उसको कवर करने में कितना टाइम लगेगा, तो सिंपली आप इसे 6 से डिवाइड कर दें तो आपको पता चलता है कि ए जो है इसी जर्नी को 7 मिनट्स में कवर कर लेंगे। इजी।